नमस्कार, हेल टिप्स चैनल में आपका स्वागत है, दोस्तों मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सस्क्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टेप्स ऐसी जानकारी लेकर आते हैं, जो आपके लिए जानना बहुत इंपोर्टेंट और आपके लिए ज्यादा लाब्दा एक साबित होती है, तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास, जिया दोस्तों आप भि पहली पसंद तक भी मानता है, जिया दोस्तों भिंडी के फाइदे सब्जी के तौर पर तो खूब गिनाये जाते हैं, जिया दोस्तों आप जान लेते हैं, भिंडी का पानी आपकी सेहत के लिए कितना फाइदे मन्द होता हो सकता है, भिंडी को ओकरा के नाम से भी जाना ज बढ़ाता है जिया दोस्तों यदि आप इन jeux को पाना चाहते है तो आप भिंडी के रस का सेवन करें लिए दोस्तों मैंक लगेकर दोस्त करें मुलता है जिए दोस्तों आयरुषब्ya में आपको भिंडी के स्वास्था लाप के बारे में बताया गया भीन्डिरी यानि की इम्यून प्रूब को भी बिष्ट अप कर देता है जहां दोस्तों केलोस्ट्रोल के कम करने को भी बताया जाता है शूगर की बिमारी में भी इसका सेवन बहुत अच्छा बता अच्छा गया है गुर्दे की बिमारी में भी भिंडी का बहुत जादा फाइदा माना गया है आई अब हम देख लेते हैं कि भिंडी का रस के फाइदे या भिंडी का पानी जो है उसको घर पर कैसे बनाया जा सकता है जै दोस्तों पाच छे मीडिया मकार की भिंडी लेकर इसे किनारे से काट लीजे भिंडी को बीच में से काट ले और फिर इसके एक से दो कटोरी पानी में भीगो दीजे रात भर इसे भीगा रहने दे चार या पाच घंटे इसे ऐसे ही रहने दे इसके बाद भिंडी के टुक बिंडी के बारे में विकिना रही है, इसमें वजन कम करने के बहु enhance है अच्छे गुन पाई जाते हैं, अस्तमाओी समस्या में इसका सबसे जादा अराम मिलने की बात बताई गई है। जिया दोस्तो अपत जो है यानि कि आपको कैसी भी गैस क्यों ना हो बिंडी का पानी वो बिलकुल दूर हो जाती है जिया दोस्तो गुर्दे की बिमारियों को भी बहुत ज़्यादा असरदार होती है और यह उसमें भी बहुत ज़्यादा फाइदेमन माने जाती है हालाकि इस नुस्के को अजमाने से पहले डॉक्टर से सला जरूर लीजिए जिया दोस्तों कि आपको ये मुठीव होगा की नहीं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही लोटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ दोस्तों मेरे चैनल को लाइक सिस्क्राइब और शेयर करना ना भूले और मेरी वीडियो को लाइक जरूर करे क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही वीडियो बनाने की बहुत ज़्यादा प्रेणा मिलती रहती है